शिकार खेटन देवी शुकीन ने शिकार खेटन देली जांदेने जंगल देवेच एक समा आये 1684 दा 1670 विच जनम होये 1684 दा समा दे लाग पाग 13-14 क साला दी उमर है शिकार खेटन देली जंगल देवेच गएने जदो इना ने निशाना बिने ओ जाके एक हरनी दे ओ निशाना लाग दे ओ तीर जाके एक हरनी दे वाज़े दे ते जदो इनजदीक जाके देख देने इना ने देखिया के मेरा तीर जिस हरनी नो जाके लगे ओ हरनी गरबती सी इना दियां अखाँ दे सामने ओ हरनी ते ओ दे बच्चे तडफ के अपने प्रान ते आग गए इना दियां अखाँ दे सामने इना ने आउना बच्चेया नो तडफ दे देखिया उस तड़फ ने इन्ना दे अंदर इन्ना विराग पैदा कीता विको हर नीनों मरदे देखे या उदे बच्चियानों तड़फ दे वेखे इन्ना दे अंदर इन्ना विराग पैदा होया भी मेरे तो गलती होगी मैं एक गरबती हर नीनों मार देता उदे वच्चे भी अपने सुवास त्याग गए इना ने सब कुछ छड़ के अपने आपनों बरागी बना लेया मादो दास बरागी करके भी इना दा नाम अतिहास विचोंगे जदों के सब कुछ त्याग के करो चलेया इना ने गुरु तारे जान की दासन इन्ना ने उदा पहरावा देखे या लगिया बाबा बंदा सिंग बहादर जीनों विशाइद ए मिनू शांती देन गे एक साल इन्ना ने अपनी ज़ेंदगी दा जान की दासनों दे देता गुरु मन के उन्ना दी सेवा कीती पर शांती ना मिली समा आया जदो एक जान की दासनों भी छाटके चले गए जिड़ा सकूने पाल दे सी ओं मिले इनी फिर गे गुरु तार देने राम जी दास थमन इना नू लगे एवी ए शाइद मिनू रबदे नेडे लेके जानगे शाइद मिनू शान्ती मिलेगी जिड़ा सकून में लबदा फिर्देओं मिल जाएगा पर इना दे अंदर दे तड़ राम जी दास थमन को लाके भी खत्म नी होए क्योंकि ओ ना दा ये राम जी दास सी पर ओ दे अंदर राब प्रती कोई नेड़ता नी सी जीवन वेच कोई एदा दा निखार नी सी के ओ राब दे नेड़े लेके जा सकते समा पाके इना दा मिलाक हुंदे अगड़ नाथ दे नाथ हुने के तीजे नमबर ते गुरुतार दे ने अगड़ नाथ नो इना ने एथे रह के अगड़ नाथ दे डेरे विच बड़ी सेवा कीती अगड़ नाथ दी जदो अगड़ नाथ चड़ाई कर जांदे जे ओ रेंदा हो सकते वी हूर भी ओदे कूल बाबा बंदा सिंग बहादर जी रुके रेंदे पर जदो कुछ डाही कर जन दे ओधा ॉदा डेरा लशمن दास पाव बाबा बंदा सिंग बहादर जीनों मिल जन दे मादो दास बरागी जो जान की दास ने इना दा ना रखता सी इननों को डेरा मिल जन दे ते अउगण नाथ ता एक गरांत सीरिदियां सिदियां वाला स्यद अनुनियां ओभी बाबा बंदा सिंग बहादर जी दे कोड़ा आजांदे जिनने उस डेरे विच चेले ने ओभी मादो दास विरागी दे कोड़ा आजांदे क्योंकि अउगण नाथ तो बाद लश्मन दास मादो दास विरागी उन दा गुरू बनदे सबाबगाल जदो चार जाने साधी वडियाई करना हंकार भी आजांदे क्योंकि हजे सच्छा गुरू नहीं मिलिया जदो उन दे कोड़ चेले उन लगे ते गरांत भी आगिया रिदिया सधिया आला जद के बाणी ते समझे उंदिया रिद सेद अवरा साद पर उननों हजे एग ज्यान नहींगे पहला ते ओ तीर दे नाल शिकार करदे सी होण ओ बुल्ला दे नाल शिकार करने लगे ने पहला कमान दे नाल शिकार करदे सी होण बुल्ला नाल करने लगे ने पहला जानबरांदा करदे सी हुनपले पुरुशानदा करने लगेने जो राबदे करदियां गल्ला करने वाले ने उन्हादा मखाल भी अड़ोंदे जदों भी कोई इन्हादे डेरे चाके वैठदे पलांगनू मुद्दा मारदे ने तरांदे मजा करदे ने उन्हादे नार एदा एनादा जीवन गुजर्दा जारे है बती तो हुन्दा जारे है समा आया स्तारांसो अठिस वीदा देखो सोडांसो चरासी तो लैके स्तारांसो आठ तक चौवी साल उहरने ते एक दन तड़फी सी उदे वच्चे थे एक दन तड़फे सी पर मादो दास वरागी चौवी साल तड़फ दे रहेने अंदर दे शांती लैन दे ले किते जान देने कदे किसे नो गुरू तार्न करदेने हुन समा आया जदो इना कुल चेले भी आगे देरा भी आगिया इना ने बोलाना शिकार करना शुरू करदेता मनुखां दा शिकार करदेने मखाल अड़उंदेने मजा करदेने समा आया 1708 दा तानगुरु गोविन सिंग महराज जी इना दे देरे चायेने जदो आये आके पलंग ते बैठी मैं संखेप ची गाल कर रही है क्योंकि अप इना दे जीवन चु सिखेया लेनी है जी बिस्धार नल गाल करी है लाग पाग तैन चार दिन ते अपा कहले ये आम जी गाल लेके इना दे जीवन ते लाग जान गे जादा पामे लाग जान जी कली-कली गालनों विचारना हुए मैं संखेप ची बेंती करांगी साथ गुरू जी इना दे देरे चाये किसे चेले ने जाके दसे आगी ओस पलंग ते जीते तो किसे नो बैठन नी दिन दा अज ओथे कोई आखे बैठ गे तो चाल नाले जाके देख कौन है ए आया इने साथ गुरू जीनों जदो तक्किया न बाणी समझाओं दिया तान मन हुए निहाल जाग और देखा सामणे जदो गुरू दिया नजरां वेचे ने नजर पाई सत्गुरू जीने ऐसी मिहरती नजर नड़ तक्किया एदिया रिदिया सिदिया पिछे रह गईया एदिग दे तरती ते चरना वेच बैठ गै जदो चरना च बैठे या ना सत्गुरू जीने गल कई मादो दास मैं सुने भी तो जदो हरनी दा खून डुले आ सी न जदो ओदे बच्चेयां दा खून डुले आ सी तो बिरागी हो गया तेथो ओँ हरनी दा डुले आ खून देखे आनी गया ओदे तडफ दे वच्चे एक जानवर दे तडफ दे बच्चे तथो देखे नी गए तो विरागी बन गया की गलमा दो दास जदो पंजाब दी तरती ते मसूमा दा खून डुलेया सैब जादियानो नीह वच चन दिता गया ओदो तेनो तरसना आया जदो जालमा ने चमकार दी कच्ची गड़ी दे वेच इना कहर कीता लखा दी गिनती वेच चाली सिंगानों के राप आये की तेनो ओदो तेरा खून अबाले ना मारेया ओदो नी तेनो पता लगेया भी तेनो कुछ करना चाहिए दे जदो सात्गुरु जी ने ऐसे शब्दां दे बार कीते ए हाथ जोड़के आख दे सात्गुरु जी तुसी मेरे कुलाईयों मिन्हों दसो मैं की कर सकते मिन्हों कोई सेवा दे दे कोई सेवा ला दे सात्गुरु जी ने सब तो पहला पुछ है अभी तु कौण है तु कौण है चेक करन दे ले इ अंदरों इन्हे दा हर दाशोद सी इन्हे कह देता के सात्गुरु जी मैं ते बंदा इन्हे नी के में लश्मन दासा में मादो दास विरागी या नहीं मैं ते बंदा है सात्गुरु जी कहन लगे की दा बंदा कहन लगे तो अड़ा बंदा सात्गुरु जी कहन लगे विचे बंदा इन्हे ता बंदियां वाले काम करिया कर बंदा होके बंदियां ता मखौल अड़ाउने बंदा होके बंदियां वाले काम कार ते साथ गुरु जी ने एदे डेरे दे वेच गुदावरी दे कंडे ते एथे साथ गुरु जी ने इनु अमर्त शक आया वेको सब तो पहलना जदो गुरु बाबा जी पांज पियारयां चे लगे या न केसगर सह्भ दी तर ती ते जदो सब तो पहली बार अमर्त संचार उन्द थे पाई बया सिंग जी अमर्त शक दे ने ते अपने जीवन काल दे वेचे जदो सब तो आखरी वार साथ गुरु जी ने अमर्त संचार करवाय थे अपने जीवन काल दे वेच जदो आप पांज पियारियां देविच लगे ने ओ समाए बाबा बंदा सेंग बहादर जीनू अमर्त शका ओड़ा इना नू अमर्त शका के थापड़ा देके पंजाब दी तरती वाल तोरं दी त्याड़िया